Paisanomics चैनल पे आपका स्वागत है दोस्तों। आज की वीडियो में हम Paytm Money के जो brokerage charges हैं इसके बारे में डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं brokerage charges का जो पेज है हमने ओपन कर दिया है। यहाँ पे आपको दो टैब दिखाई दे रहे हैं। पहला है अगर आपका अकाउंट 5 अगस्त 2022 के पहले ओपन किया गया है तो उसके लिए आपको अलग चार्जेस पे करने होंगे, और अगर आपने 5 अगस्त के बाद अकाउंट ओपन किया है, लेटेस्ट आपका अकाउंट ओपन किया है 3-4 महीने पहले, तो आपको अलग चार्जेस यहाँ पे देने पड़ते हैं। अब ये चार्जेस कौन से हैं वन बाय वन देखते हैं। पहले हम देखेंगे कि 5 अगस्त के पहले कौन से चार्जेस आपको लगने वाले हैं। तो अगर आपका अकाउंट 5 अगस्त के पहले का है तो डिलीवरी में आपको कोई भी यहाँ पे चार्ज नहीं देना है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपका डिलीवरी का जो है trading यहाँ पे हो जाएगा। आप कोई भी शेयर बाय कर सकते हो डिलीवरी में, उसके लिए आपको कोई भी Brokerage नहीं देना पड़ेगा। Brokerage नहीं देना पड़ेगा इसका मतलब ये नहीं कि आपको टैक्सेस नहीं भरने हैं, टैक्सेस भरने हैं, लेकिन जो Paytm Money का Brokerage है वो आपको यहाँ पे नहीं देना पड़ता है। उसके बाद अगर आप Intraday trading करते हो, इक्विटी Intraday करते हो, या फिर आप वहाँ पे future & ऑप्शन के trading करते हो, तो आपको यहाँ पे दस रुपये देने पड़ेंगे पर ट्रेड के हिसाब से। पर ट्रेड के हिसाब से मतलब बाय के लिए आपको दस रुपये देने हैं और सेल के लिए अलग से दस रुपये आपको यहाँ पे पे करने हैं। इसके अलावा अगर आपका टर्नओवर जो है वो कम होता है, मान लीजिएगा आप छोटे टर्नओवर के साथ काम करते हैं, तो मिनिमम आपको 0.05% के हिसाब से चार्ज जो है वो लगने वाला है Brokerage का। अगर टर्नओवर ज़्यादा होता है तो मैक्सिमम दस रुपये आपको देने हैं पर ट्रेड के, कम होता है तो 0.05% ऑफ योर टर्नओवर इतना Brokerage आपको पे करना होता है। उसके बाद अगर आप 5 अगस्त से पहले अकाउंट ओपन करते हो तो आपके लिए कोई भी एएमसी का चार्ज यहाँ पे नहीं लगेगा। एनुअल मेंटेनेंस यहाँ पे ज़ीरो है, फ्री ऑफ कॉस्ट आपका जो अकाउंट है वो मेंटेनेंस यहाँ पे हो जाएगा, कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज आपको नहीं देना पड़ता है। future & ऑप्शन में आप ट्रेड करते हो, आप पक्के खिलाड़ी हो, प्रो ट्रेडर हो, future & ऑप्शन के सिवा कुछ नहीं करते हो, तो भी आपको यहाँ पे दस रुपये पे करने होंगे मैक्सिमम अगर आपका टर्नओवर हो जाता है तो। अदरवाइज आपको 0.02% ऑफ योर टर्नओवर पैसे देने पड़ेंगे एज अ Brokerage. मतलब आप एक ही लॉट के साथ काम करते हो, ऑप्शन में ट्रेड कर रहे हो, आपका मान लीजिएगा कि निफ्टी में आपने 50 का एक लॉट खरीदा है और उसकी कीमत सौ रुपये है, तो आप कितना पहले पाँच हज़ार रुपये पे करोगे, उसके ऊपर आपको मान लीजिएगा पचास रुपये का प्रॉफिट हो गया और वो प्रीमियम हो गया एक सौ पचास रुपये, तो एक सौ पचास के हिसाब से आपको यहाँ पे सात हज़ार पाँच सौ रुपये में आप वो जो है ऑप्शन बेच दोगे, तो सात हज़ार पाँच सौ और पाँच हज़ार का जो पूरा अमाउंट होगा बारह हज़ार पाँच सौ रुपये हो गया, तो उसके ऊपर आपको जो है वो टर्नओवर के ऊपर brokerage charges देने पड़ते हैं। अब ये मैक्सिमम साइड में दस रुपये जाते हैं पर ट्रेड के, बाय का अलग सेल का अलग। और अगर टर्नओवर कम हो गया, यानी कि यहाँ पे आपको बारह हज़ार पाँच सौ का ही टर्नओवर हो गया है, तो आपको 0.02% के हिसाब से Brokerage लगने वाला है। तो ये बात आप ध्यान में रखिए। तो ये तो बेसिक हो गया 5 अगस्त के पहले जिन्होंने अकाउंट ओपन किया है उनके लिए चार्जेस। अब थोड़ा देखते हैं यहाँ पे, अगर आपने 5 अगस्त के बाद यहाँ पे अकाउंट ओपन किया है तो यहाँ पे आपको थोड़े पैसे एक्स्ट्रा चार्ज करेंगे।
डिलीवरी के लिए आपको पंद्रह रुपये चार्ज होगा, पंद्रह रुपये बाइंग का, पंद्रह रुपये सेलिंग का, तो पर ट्रेड आपको यहाँ पे पंद्रह रुपये डिलीवरी के देने पड़ेंगे। ये चार्जेस काफ़ी बढ़ गए हैं नए जो अकाउंट ओपन हो गए हैं उनके लिए। और अगर आप टर्नओवर के हिसाब से देखते हो तो मान लीजिएगा आपका जो टर्नओवर है वो एक लाख रुपए हो गया, तो एक लाख रुपए के टर्नओवर पे 2.5% का आपका चार्ज होगा अगर वो मिनिमम साइड पे है तो। मैक्सिमम साइड पे है तो पंद्रह रुपये पर ट्रेड आपको देना ही है। अगर मिनिमम आपका टर्नओवर होता है तो टर्नओवर के 2.5% चार्ज आपको यहाँ पे देना पड़ेगा एज अ Brokerage. तो ये आपको थोड़ा सा महंगा जा सकता है। Intraday का भी प्राइस यहाँ पे बढ़ गया है। Intraday में भी पहले दस रुपये देने पड़ते थे अगर पाँच अगस्त के पहले का अकाउंट है तो, लेकिन लेटेस्ट अकाउंट ओपन किया है तो पंद्रह रुपये पर ट्रेड के हिसाब से आपको यहाँ पे चार्जेस देने पड़ेंगे। और minimum turnover charges, minimum percentage जो है वो सेम रखे हैं यहाँ पे, लेकिन जो मैक्सिमम परसेंटेज है, मैक्सिमम जो अमाउंट आपको Brokerage की देनी है वो यहाँ पे थोड़ी सी बढ़ गई है। पहले दस रुपये देने पड़ते थे, अब यहाँ पे आपको पंद्रह रुपये पर ट्रेड के हिसाब से पैसे देने पड़ते हैं। एएमसी अभी भी फ्री है, कोई भी चार्ज नहीं है अकाउंट मेंटेनेंस के लिए। साल का आपको यहाँ पे कोई भी पैसा नहीं देना पड़ता है। इसका मतलब ये नहीं है कि आपको Paytm Money कोई चार्ज नहीं करता है। आगे देखेंगे किस तरीके से आपको Paytm Money में भी प्लेटफॉर्म यूज़ करने के चार्जेस भी देने पड़ते हैं। उसके बाद आते हैं एफएनओ के ऊपर। एफएनओ में आप देख सकते हैं यहाँ पे पंद्रह रुपये चार्ज देना होगा आपको पर ट्रेड के हिसाब से। बाय का अलग ट्रेड होता है, सेल का अलग ट्रेड होता है। पूरा ऑर्डर एग्जीक्यूट करने के लिए, बाय सेल का टोटल ऑर्डर एग्जीक्यूट करने के लिए तीस रुपये आपको फ्लैट देने होंगे अगर मैक्सिमम साइड पे आपका टर्नओवर चला जाता है तो, और मिनिमम साइड पे जाता है तो zero point zero two percent of your turnover ये आपको चार्ज देना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अब आते हैं गवर्नमेंट के टैक्स के ऊपर। थोड़ा सा यहाँ पे टोटल चार्ज भी देख लेंगे, पहले स्टॉक्स में देख लेते हैं, उसके बाद वन बाय वन देखेंगे Intraday और future के लिए। स्टॉक्स में अगर आप ट्रेड करते हो, यानी कि आप सिर्फ डिलीवरी के लिए लेते हो, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टॉक्स मतलब यहाँ पे इक्विटी डिलीवरी हो गया, ऑप्शंस हो गया, future हो गया, तीन कैटेगरी हमें यहाँ पे है। और पहले तो स्टॉक्स में देखेंगे तो इक्विटी और डिलीवरी में भी सेम यहाँ पे Brokerage देना पड़ता है। Brokerage अगर देखते हो तो वैसे भी डिस्कस कर चुके हैं हम, 2.5% या फिर पंद्रह रुपये एग्जीक्यूटेड ऑर्डर के हिसाब से देने होंगे। अब गवर्नमेंट के चार्जेस कौन से हैं? एक्सचेंज टर्नओवर चार्जेस जो होते हैं वो एनईसी और बीएसई पे हम ट्रेड करते हैं। वो एनईसी बीएसई क्या है? एक्सचेंज है। अब इस एक्सचेंज के लिए आपको यहाँ पे देने होंगे zero point zero zero three four four five percent of your turnover. तो जितना भी आपका टर्नओवर होता है, मान लीजिएगा आपका एक लाख का पूरा टर्नओवर हो गया, तो इस एक लाख के ऊपर आपको zero point zero zero three four five percent exchange transaction charges देने होंगे। टर्नओवर जितना होगा उसके ऊपर ये पैसे डिपेंड होंगे। उसके बाद एसटीटी जो लगता है, सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स, आप जो स्टॉक्स खरीदते हैं और बेचते हैं वो एक सिक्योरिटी होती है, उसके ट्रांजैक्शन के लिए हमें पैसे देने पड़ते हैं। ये एक टैक्स के स्वरूप में आता है और ये टैक्स आपको टर्नओवर के हिसाब से 0.1% देना होता है सिर्फ सेल ऑर्डर के ऊपर। बाय के लिए आपको कोई भी यहाँ पे एसटीटी नहीं लगेगा, सेल के ऊपर आपको यहाँ पे एसटीटी देना होगा। अब जितने भी आप स्टॉक बेचो, एक बेचो या 100 बेचो, आपको 0.1% आपका जो टर्नओवर होगा उसके हिसाब से आपको सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स देना होगा। तो सेल के लिए सिर्फ आपको यहाँ पे जो है ट्रांजैक्शन सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स देना पड़ेगा और फ्यूचर एंड ऑप्शन में इसकी जो परसेंटेज है वो और भी चेंज होते हैं, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। उसके बाद सेबी के चार्जेस जो होते हैं, सेबी जो हमारा रेगुलेटर है उसको हमें पे करने होते हैं 0.0001% ऑफ योर टर्नओवर। इसका आप अगर हिसाब लगा दें तो दस रुपये आपको देने पड़ेंगे एक करोड़ के ट्रांजैक्शन के ऊपर। अगर आपका टर्नओवर एक करोड़ जाता है तो सेबी के चार्जेस दस रुपये आपको यहाँ पे पे करने होंगे। तो ये बहुत ही मामूली सा अमाउंट है जो सेबी हमसे लेता है। जीएसटी की बात करें तो जीएसटी सबको भरना पड़ता है, 18% जीएसटी। लेकिन कहाँ कहाँ पे ये जीएसटी आपको लगेगा? आप जो Brokerage दे रहे हो इसके ऊपर आपका जो है वो जीएसटी लगेगा, आप एक्सचेंज टर्नओवर चार्जेस दे रहे हो इसके ऊपर जीएसटी लगेगा, और सेबी के जो चार्जेस दे रहे हो इसके ऊपर आपको जीएसटी 18% देना होगा। तो ये तीनों को मिला के 18% आपको यहाँ पे जीएसटी पे करना होता है। उसके बाद स्टैम्प ड्यूटी जो होती है वो स्टैम्प ड्यूटी आपको पे करनी होती है बाय ऑर्डर के लिए। जो भी स्टॉक आप बाय करते हो उसके लिए आपको स्टैम्प ड्यूटी देनी पड़ेगी, चाहे वो एफ एन ओ में बाय करें आप या फिर डिलीवरी में बाय करें, आपको स्टैम्प ड्यूटी यहाँ पे पे करनी होती है 0.015% टर्नओवर के 0.015% के हिसाब से आपको जो है वो डिलीवरी में 0.15% देनी पड़ती है। फ्यूचर एंड ऑप्शन में ये थोड़ी सी चेंज हो जाती है। उसके बाद एडिशनल टैक्सेस जो है, एडिशनल जो पैसे आपको देने हैं वो स्क्वायर ऑफ के, ऑटो स्क्वायर ऑफ के पचास रुपये एक्स्ट्रा आपको देने हैं प्लस जीएसटी। ये एक पेनल्टी की तरह होता है। जैसे कि आपको पता है मार्केट हमारा साढ़े तीन बजे तक खुला रहता है और Intraday के जो ऑर्डर्स होते हैं वो साढ़े तीन बजे तक ही आपको रखने होते हैं। लेकिन ऑटो स्क्वायर ऑफ कब होता है? तीन बज के पंद्रह मिनट पे। अगर आप तीन बज के पंद्रह मिनट से पहले आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट मैन्युअली कर देते हो खुद, तो आपको ये पेनल्टी नहीं लगेगी। लेकिन आप भूल जाते हो आपका Intraday ऑर्डर है और वो तीन बज के पंद्रह मिनट के बाद अगर ऑर्डर वहाँ पे दिखाई देता है तो आपका जो ये पेटीएम ब्रोकर है ये अपने आप से वो जो ऑर्डर है वो स्क्वायर ऑफ कर देता है मार्केट प्राइस के ऊपर, और उसके लिए आपसे पचास रुपये प्लस जीएसटी पर एग्जीक्यूटेड ऑर्डर के एक्स्ट्रा लिए जाते हैं। तो ध्यान में हमेशा रखना, अगर आप Intraday ट्रेड कर रहे हो तो आपके लिए टाइमिंग तीन बज के पंद्रह मिनट का ही है, उसके बाद रखोगे तो पेनल्टी भरना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। और भी कौन से चार्जेस है तो वो भी देख लेते हैं। यहाँ पे DP charges, आप डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट एएमसी चार्जेस, यानी कि ये एएमसी चार्ज, एएमसी चार्जेस है वो तो ज़ीरो है, वो हमने देख लिया।
लेकिन डिलीवरी अगर आप किसी स्टॉक की लेते हो तो आपको यहाँ पे DP charges देने होते हैं। DP charges साढ़े तेरह रुपये सेल ऑर्डर के लिए आपको देने हैं। अब जब आपका कॉन्ट्रैक्ट नोट आता है तो कॉन्ट्रैक्ट नोट में ये DP charges मेंशन नहीं होते, तो बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि एक्स्ट्रा यहाँ पे पैसे कहाँ कट हो गए हैं। तो ये DP charges आपको देखने के लिए मंथली स्टेटमेंट डाउनलोड करना होता है। अगर एक महीने में आपने पाँच अलग-अलग कंपनियों के स्टॉक बेचे हैं तो आपको पाँच बार ये DP charges लगने वाले हैं। भले आप कितने भी स्टॉक बेचो, टीसीएस के सौ स्टॉक आपने बेच दिए, रिलायंस के सौ स्टॉक बेच दिए, कोई दिक्कत नहीं। टीसीएस के सौ स्टॉक के लिए अलग DP charges होंगे, साढ़े तेरह रुपये जो आपको लगेंगे। रिलायंस के लिए अगर रिलायंस के सौ स्टॉक बेचे हैं तो रिलायंस के लिए अलग से DP charges आपको लगने वाले हैं। ये पर स्क्रिप्ट के हिसाब से होते हैं, ना कि पर्टिकुलर स्टॉक के हिसाब से, मतलब नंबर ऑफ स्टॉक के हिसाब से नहीं होते हैं, नंबर ऑफ स्क्रिप्ट के हिसाब से होते हैं। उसके बाद रीमैट चार्जेस आपको यहाँ पे ढाई सौ रुपये देने होंगे पर हंड्रेड शेयर, इंक्लूडिंग, इंक्लूडिंग यहाँ पे डिपॉजिटरी ट्रांजैक्शन चार्जेस हो जाते हैं। डीमैट के चार्जेस है दो सौ पचास रुपये पर सौ शेयर के। उसके बाद अगर आप कोई शेयर प्लीज करते हो, यानी कि आप, अ, शेयर को प्लीज करके उसके ऊपर अगर मार्जिन उठाते हो तो पंद्रह रुपये पर ट्रांजैक्शन के आपको यहाँ पे देने होते हैं। ऑफ मार्केट ट्रांसफ़र करना है डीमैट अकाउंट के लिए तो आपको टेन रुपीज़ पर ट्रांजैक्शन के पैसे देने होंगे। और, अ, receiving securities in demat account buy के लिए कोई भी चार्जेस यहाँ पे नहीं है। उसके बाद अदर चार्जेस की ओर जाएंगे तो पेमेंट गेटवे अगर आप नेट बैंकिंग यूज़ करते हो तो पैसे ऐड करने के लिए आपको दस रुपये एक्स्ट्रा देने होते हैं। इसलिए मेरा हमेशा सजेशन रहता है कि आप यूपीआई थ्रू ट्रांसफ़र किया कीजिए, ये फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। लेकिन अगर आप नेट बैंकिंग यूज़ करोगे तो दस रुपये प्लस जीएसटी आपको एक्स्ट्रा पैसे यहाँ पे देने होंगे। पेमेंट गेटवे फॉर यूपीआई जैसे मैंने कहा ज़ीरो है, कोई भी चार्ज यहाँ पे यूपीआई के थ्रू ट्रांजैक्शन के नहीं लिए जाते। अगर आपने स्टॉक बोरो किए हैं या फिर, अ, जो मार्जिन यूज़ किया है तो उसके लिए अगर ओवर ड्यू इंटरेस्ट है वो वन पॉइंट फाइव परसेंट आपको मंथली लगेगा आउटस्टैंडिंग बिल के ऊपर। अगर आप कोई स्टॉक, अ, इंटरेस्ट पे करना या इंटरेस्ट पे करना भूल गए तो आपको वन पॉइंट फाइव परसेंट के चार्ज एक्स्ट्रा लगेगा। फिजिकल स्टेटमेंट आपको चाहिए तो तीन सौ रुपये पर रिक्वेस्ट आपको देने होंगे, तीन सौ रुपये कुरियर के अलग से देने होते हैं, तो ये थोड़ा सा कॉस्टली है। अब जैसे कि मैंने कहा कि शुरुआत मैंने कहा था कि एएमसी तो ज़ीरो है, लेकिन Paytm Money अपने प्लेटफॉर्म यूज़ करने के लिए कोई चार्जेस लेता है, तो ये चार्जेस आपसे लिए जाते हैं तीस रुपये पर महीने के हिसाब से। पर मंथ तीस रुपये आपको यहाँ पे देने पड़ेंगे प्लेटफॉर्म, क्योंकि आप Paytm Money का यूज़ कर रहे हो। उसके साथ साथ केवाईसी फ्री में हो जाती है, आईपीओ एप्लीकेशन के लिए कोई भी चार्जेस नहीं है। अगर Paytm Money में आप कॉल करके ट्रेड करते हो, आप बिजी हो जॉब में, आपको प्लेटफॉर्म खोल के ऑर्डर लगाने का टाइम नहीं है, तो इस वक्त क्या करते हो आप कॉल करके उनको बोलते हो, या फिर समझ नहीं आ रहा है आपको ऑर्डर कैसे लगाए, तो आप कॉल करते हो Paytm Money में और उनको बोलते हो कि मेरा ये ऑर्डर आपको प्लेस करना है। तो उस ऑर्डर एग्जीक्यूशन के लिए या प्लेस करने के लिए अगर ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाता है उन्होंने प्लेस किया हुआ, तो सौ रुपये आपको एक्स्ट्रा देने पड़ते हैं।
विदाउट, मतलब ये Brokerage के अलावा सौ रुपये एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। ऑर्डर एग्जीक्यूट हो गया तो Brokerage तो देना ही पड़ेगा, लेकिन आप कॉल करके उनको काम पे लगा रहे हो तो आपको सौ रुपये एक्स्ट्रा देने हैं। उसके बाद मॉडिफिकेशन सी एम एल करना है तो पच्चीस रुपये पर रिक्वेस्ट के हिसाब से आपको यहाँ पे देने होते हैं। तो ये तो सारे चार्जेस हमने देख लिए स्टॉक के हिसाब से। अब देखते हैं थोड़ा सा फ्यूचर के लिए या फिर ऑप्शन के लिए आपको कितने पैसे देने पड़ेंगे। तो ज़्यादा चेंज नहीं है, Brokerage यहाँ पे पंद्रह रुपये है। एक्सचेंज टर्नओवर चार्जेस यहाँ पे चेंज हो गए zero point zero five three percent on premium. Option के प्रीमियम के ऊपर आपको ये चार्ज देने पड़ते हैं। और एस टी टी जो है वो zero point zero five percent देना पड़ता है सेल साइड। जब आप सेल करते हो तो ऑप्शन प्रीमियम के हिसाब से आपको यहाँ पे एस टी टी लगेगा। अगर आपने सौ रुपये में कोई ऑप्शन बाय किया है और उसे दो सौ रुपये में बेच दिया है तो दो सौ रुपये प्रीमियम के ऊपर जो टर्नओवर होगा उसके ऊपर आपको एस टी टी पे करना होगा। सेबी के चार्जेस सेम है, जी एस टी सेम है। Brokerage एक्सपायर कॉन्ट्रैक्ट अगर हो जाता है और आपने एक्सरसाइज नहीं किया या फिर एग्जीक्यूट नहीं किया तो उसके लिए आपको दस रुपये पर पोजीशन के एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। स्टैम्प ड्यूटी यहाँ पे कम हो जाती है zero point zero zero three percent of your turnover, वो भी बाय के साइड पे आपको देना पड़ता है। बाकी सारे चार्जेस अगर आप देखोगे तो सेम ही है, इसमें कोई भी चेंज नहीं है। अगर आप सिर्फ अदर चार्जेस की बात करेंगे तो वो स्टॉक में ट्रेड करो, ऑप्शन में ट्रेड करो या फिर फ्यूचर में ट्रेड करो, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं आता है। तो अब थोड़ी बात करते हैं फ्यूचर्स की। फ्यूचर्स में अगर आप देखोगे तो जो Brokerage है वो zero point zero two percent of your turnover होगा अगर लोअर साइड में आपका टर्नओवर चला जाता है, और मैक्सिमम जाता है तो पंद्रह रुपये पर ऑर्डर के हिसाब से मैक्सिमम तीस रुपये Brokerage आपको फ्यूचर में लगने वाला है। उसके साथ साथ अगर आप एक्सचेंज टर्नओवर चार्जेस देखोगे तो zero point zero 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 two percent future के कॉन्ट्रैक्ट के लिए आपको यहाँ पे देने होंगे। एस टी टी जो है वो यहाँ पे कम हो जाता है, S T T zero point zero one percent sell order के हिसाब से आपको देना होगा। सेबी टर्नओवर चार्जेस सेम है, जी एस टी सेम है। Brokerage ऑन एक्सपायर कॉन्ट्रैक्ट, अगर आप कॉन्ट्रैक्ट आपका एक्सपायर हो जाता है उसके ऊपर आपको Brokerage लगेगा zero point zero two percent of your turnover और ten rupees per executed order whichever is lower. उसके बाद स्टैम्प ड्यूटी भी यहाँ पे zero point zero zero two percent of your turnover only on buying order की लग जाती है। बाकी एडिशनल जो चार्जेस है स्क्वायर ऑफ के वो सेम है, सिर्फ ऑप्शन और फ्यूचर अगर आप ट्रेड करते हो तो आपको यहाँ पे DP charges कुछ भी नहीं देने पड़ते। साढ़े तेरह रुपये जो देने पड़ रहे हैं वो आपको यहाँ पे नहीं देने हैं क्योंकि आप स्टॉक की डिलीवरी नहीं ले रहे हो, तो इसीलिए यहाँ पे मेंशन भी नहीं है। तो फिजिकल स्टेटमेंट के थोड़ी सी वैल्यू चेंज हो जाती है, बाकी कॉल एंड ट्रेड और मॉडिफिकेशन ऑफ सी एम एल के सेम चार्जेस यहाँ आपको, आपको पे करने हैं। तो नेट नेट इस तरीके से आपको चार्जेस का पता होना चाहिए। हम जो ट्रेड करते हैं उसके लिए हम कितना पैसा देते हैं ये आपको पता होना चाहिए। और I hope कि आपको इस वीडियो में सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी। बाकी आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।